हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप आप लोग ठीक होंगे। न्यू kitchen tips के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स। तो आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, बहुत ही कमाल का है फ्रेंड्स। तो आप पहले नहीं देखे होंगे कभी। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, देरी नहीं करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि सभी को टाइम नहीं होता है। तो देखिए थोड़ा सा काम हम टिप्स एंड ट्रिक्स से करते हैं तो हमारा काम जो है वो आसान हो जाता है और बहुत सारे चीज़ से हम बचत भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी कर दें, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए नेल पेंट को हम जैसे कि कहीं हम शादी या पार्टी में जाते हैं तो पहले से जो नेल पेंट लगा कर रखते हैं तो आधा वो हट जाता है और आधा लगा हुआ रहता है, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है इस तरीके से देखने में। तो देखिए फ्रेंड्स हमें क्या है, इस तरीके से ऊपर से नेल पेंट हम दूसरे कलर को लगा लिए हैं, बट ये क्या है ना, दिख रहा है और अच्छा भी नहीं लग रहा है, तो इसको हमें हटा लेना है। तो फ्रेंड्स देखिए अब सभी के घर में तो इस तरीके से नेल पेंट को रिमूव करने का तो नहीं होता है थिनर, इसलिए बहुत मुश्किल होता है। अब हम इस पे नेल पेंट करें तो देखिए करने का बहुत ही आसान टिप्स है ये, जैसे कि हम पहले नेल पेंट लगाएं और कितना आसानी से हमारा पहले वाला नेल पेंट इस तरीके से रिमूव हो गया है। तो फ्रेंड्स देखिए है ना आसान hacks. तो आप ज़रूर बताना फ्रेंड्स कि मेरे वीडियो किस कोने से देख रहे हैं और कौन सा tips आप लोग को अच्छा लगा। तो पूरा वीडियो देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल का आज जो लेकर आई हूँ tips. तो यहाँ पे देखिए साड़ी से लेकर है, तो इस तरीके से साड़ी हो या दुपट्टा हो, ठीक है ना, तो इस तरीके से कोई सा भी चीज़ हो, साड़ी या दुपट्टा। तो आजकल दुपट्टे भी तो पतले पतले आते हैं और साड़ी भी पतले आते हैं। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है ना कि जैसे कि इस तरीके से साड़ी जो है वो हमारे पतले बहुत होते हैं, तो फिर हम उसे पहनते हैं और इस तरीके से सेफ्टी पिन जब भी इस तरीके से हम लगाते हैं तो क्या होता है ना, इस तरीके से जैसे कि कभी-कभी आप देखे होंगे हम लगा कर रखते हैं तो ये सेफ्टी पिन जो है वो अंदर चला जाता है, है ना, साड़ी के अंदर, और वो फंस जाता है, जो कि निकालने में बहुत ही मुश्किल होता है और इससे क्या होता है ना, फट भी जाता है। तो फ्रेंड्स बहुत मुश्किल होता है। तो देखिए एक हैक है जिसे आप लोग इसे यूज करते हैं ना तो जो है बहुत ही आसान होगा। जैसे कि इस तरीके से हमें ले लेना है कोई सा भी, जैसे आप जो देख रहे हैं ना ये एक लेना है, ठीक है। तो आप इस तरीके से ले लेना और फिर इस तरीके से सेफ्टी पिन में लगा लेना। तो देखिए फ्रेंड्स ये बहुत ही आसान है और इस तरीके से हम साड़ी में भी पतले से पतले साड़ी में भी हम इस तरीके से लगाते हैं ना तो फिर ये आर पार नहीं होगा। इस तरीके से आप दुपट्टे पे भी यूज कर सकते हैं। तो है ना कमाल का tips फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अगला tips देख लेती हूँ कि क्या है, और आप ज़रूर बताना फ्रेंड्स कि आप मेरे वीडियो किस कोने से देख रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे tips हैं जिसे हम यहाँ पे देखिए जैसे ये सिलाई से लेकर है, जब भी इस तरीके से हम सिलाई में ये जीन्स का कपड़ा जो है वो मोटा होता है और हमें सीना होता है, तो फ्रेंड्स हमें करना क्या होता है, अब तो सोचते हैं कि हमें इस तरीके से सुई को भी चेंज करना है, तो कोई बात नहीं, सुई भी हमें चेंज करना नहीं पड़ेगा। और इस तरीके से लेना है हमें नहा कोई सा भी साबुन ले लेना है, जैसे कि कपड़े धोने का साबुन हो या फिर कोई सा भी। इस तरीके से करना क्या है, सुई में भी लगा देना है और इस तरीके से कपड़े में भी लगा देना है। तो दोनों तरफ जो है हमारे कपड़े में भी इस तरीके से साबुन को हम लगा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से। अब हम आप लोग को दिखाती हूँ कि हम इसको किस तरीके से सिलाई करेंगे और कितना आसानी से ये सील जाएगा। तो फ्रेंड्स ऐसे कभी-कभी देखे होंगे कि हम जीन्स का कपड़े सीते हैं mashine पे तो सुई मेरा टूट जाता है, धागा टूट जाता है, है ना। तो फ्रेंड्स ये सब प्रॉब्लम कुछ भी नहीं होगा। आप ना तो सुई बदलें ना तो कुछ, सिर्फ आप थोड़ा सा साबुन लगा देते हैं सुई में और जहाँ पे सी रहे हैं वहाँ पे दोनों साइड। इससे क्या होगा, हमारा सिलाई जो है बहुत ही आसानी से सुई बाहर और अंदर इस तरीके से बहुत ही आसानी से निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स ये tips आप लोग को कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताना। और चलिए फ्रेंड्स, कितना ऐसा होता है किचन में तो बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे काम होते हैं जिसे हमें करना होता है। तो फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा समझदारी से काम करते हैं तो हमारा काम जो है वो तो आसान हो ही जाता है। तो देखिए इस तरीके से जब भी हम आलू या फिर कोई हरा सब्जी कट करते हैं तो फिर इस तरीके से जो है ना हम छीलते हैं तो नीचे में ही गिर रख देते हैं। इससे क्या होता है, हमारा किचन ये जो है यहाँ पे गंदा हो जाता है। अब हमें सब्जी तो कट कर लिए हैं, अब हमें नीचे का भी सफाई करना है तो बहुत टाइम लग जाता है और काम भी बढ़ जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स इस तरीके से आप किचन में न्यूज़पेपर रखिए और काम को आसान बनाइए। तो इस तरीके से हमारा जो है न्यूज़पेपर रख लेंगे और जितनी भी हमारे सब्जी को कट करना है वो आसानी से हम कट सक कर सकते हैं। जैसे कि लहसुन हो गया, प्याज हो गया, आलू हो गया, ये सब का छिलका जो है ना बहुत सारे होते हैं शाम सुबह और हमें बहुत सारा काम बढ़ भी जाता है। तो इस तरीके से आप पेपर को यूज करते हैं ना तो आपका काम जो है वो आधा हो जाता है, है ना। तो हम कोई सा भी इस तरीके से बास्केट ले लेंगे, जैसे कि डलिया हुआ या फिर कोई सा भी चीज़, और इस तरीके से पेपर हम रख देंगे। अब हम इस तरीके से जो है आलू या सब्जी हम कट करते हैं तो हमारा जो है देखिए काम जो है वो आसान हो ही गया है, है ना। अब हमें ना तो साफ़ करना पड़ेगा और ना तो मेरा किचन जो है फैला फैला सा लगेगा। तो आई होप आप लोग को ये tips पसंद आया होगा फ्रेंड्स। तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स। आज का वीडियो यहीं तक, कल मिलती हूँ न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और ये ज़रूर बताना फ्रेंड्स कि हमारा कौन सा tips आप लोग को अच्छा लगा, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। इसी तरीके से हम डेली वीडियो लेकर आती हूँ, ठीक है ना। कल।